अगर आप SSC CGL tier 2 की तैयारी कर रहे हैं और आपके मॉक टेस्ट में नंबर नहीं आ रहे हैं तो बिल्कुल सही जगह पे आए हैं, क्योंकि बहुत सारे लोग इस बात से परेशान हैं कि मॉक टेस्ट के अंदर रेलिवेंसी लेवल नहीं है, पता नहीं क्या क्या पूछा जा रहा है मॉक टेस्ट के अंदर। वो पेपर देने बैठते डिमोटिवेट होकर बैठ जाते हैं बेचारे। तो करें क्या, आखिरी का कुछ समय रह गया है जिसके अंदर हमें चाहिए कि कोई बंदा हमें ऐसे ऐसे सवाल दे दे, हजार बारह सौ सवाल, जिससे कि हम उनको करें और हमारा पूरा सिलेबस रिवाइज हो जाए। प्लस वो हजार बारह सौ सवाल ऐसे होने चाहिए कि जो ये ना हो कि बिल्कुल लुलपुल सवाल हैं, आसान सवाल नहीं, थोड़े ऐसे मॉडरेट और डिफिकल्ट सवाल होने चाहिए जो कि एसएससी पूछ सकता है। आपको पता है बीस परसेंट पेपर जो होता है वो टफ होता है और बाकी का जो तीस चालीस परसेंट पेपर रहेगा वो थोड़ा मॉडरेट साइड रहेगा, उसके बाद जो रहेगा वो आसान रहेगा जो रिमेनिंग होता है। तो इन नटशेल बात क्या है, हम सिर्फ इजी वाले पार्ट पे फोकस नहीं कर सकते हैं। मैंने हमेशा अपने जो दो सौ घंटे का कोर्स मैंने फ्री दिया है, दो सौ घंटे का, डिस्क्रिप्शन में लिंक है, देख लेना चाहे, ठीक है। तो दो सौ घंटे के कोर्स के अंदर भी आपने देखा होगा एक भी स्टूडेंट ऐसा नहीं था जो डिससेटिस्फाइड रहा, जिस, जिसने ये बोला हो कि भैया आपने बिल्कुल भी ढंग से नहीं एक्सप्लेन किया। एक एक स्टूडेंट ने ये बोला कि सर जो आपने एक्सप्लेन किया ना वो पेड में भी नहीं किया जाता। यकीन नहीं आता तो कमेंट बॉक्स में जाओ और कमेंट चेक कर लो, मुझे बताने की जरूरत नहीं है, हमारे चैनल की ऑडियंस खुद बोलती है, जो सच्चाई है वो बोली जाएगी। और रही बात इसके अंदर मॉक टेस्ट के अंदर, तो हमने थ्री थाउजेंड क्वेश्चन रखे हैं, इसमें से हजार मैथ्स के हैं, दो हजार इंग्लिश के हैं, और रात रात भर जाग के तीन तीन चार चार बजे तक जाग के मेहनत करके ये बनाए गए सवाल हैं। और ये अगर कुछ इसमें से प्रीवियस ईयर के भी डाले गए हैं क्वेश्चन, तो वो ऐसे नहीं है कि डायरेक्ट उठा के डाल दिए, नहीं, उसके अंदर बहुत सारे चेंजेस करके डाले गए हैं ताकि आपका जो इंटेलेक्चुअल ब्रेन है वो शार्प हो और आप वहां पे पेपर में किसी भी तरह का सवाल कर पाए। तो इसमें वो सवाल इंक्लूड किए गए हैं जो आ सकते हैं एग्जाम के अंदर और जो बहुत रेलिवेंट है। और अगर आपने ये सवाल नहीं किए तो हो सकता है कि आपके जो तैयारी में लूप होल्स रह जाएं। तो बस वही चीज को कवर करने के लिए हमने ये सब बनाया है, अदरवाइज हमें जरूरत ही नहीं थी, क्योंकि अगर किसी ने बहुत अच्छे से हमारा कोर्स ही अटेंड कर लिया तो वो इजीली सिलेक्शन ले सकता है। लेकिन मॉक टेस्ट की रेलिवेंसी बहुत जरूरी है, क्योंकि आपको पता है मार्केट में कोई ढंग का मॉक टेस्ट ही नहीं है भैया, इतनी इतनी तो गलतियां उनके अंदर, हर सवाल में जाओगे गलती है, हर सवाल में जाओगे पैटर्न चेंज हो जाता है, जो कि एसएससी का पैटर्न ही नहीं है। तो हमने क्या किया है, आपको पता है एसएससी ने दो हज़ार सत्रह में सबसे टफ पेपर पूछा और उन्होंने क्वांटम कैट तक से उठा के क्वेश्चन पूछ लिए। और हमने इसमें क्या किया है कि हमने कैट के वो सवालों को जरूर उठाया है जो सवाल आ सकते हैं एसएससी में, वो सवालों को नहीं उठाया गया कि जो नहीं आ सकते हैं। तो इसीलिए ये कंप्लीटली tier two based papers होंगे। और जो सीपीओ के बच्चे हैं उनके लिए भी ये वरदान है, क्योंकि सीपीओ के बच्चे भी जो तैयारी कर रहे हैं सीपीओ के एग्जाम के लिए वो पचास पचास क्वेश्चन लगा सकते हैं इसके अंदर, क्योंकि हर पेपर में सौ क्वेश्चन रहेंगे तो फिफ्टी फिफ्टी क्वेश्चन का सेट बना के वो लोग लगा सकते हैं। और दूसरी बात यह है कि आपकी अगर स्पीड स्लो है, कंटेंट पूरा नहीं है, एक्यूरेसी सही नहीं है, तो ये मॉक्स आपके लिए बहुत बेनिफिट है। यही तीन चीजें होती हैं जिसकी वजह से बच्चे के नंबर नहीं आते, डिमोटिवेटर रहता है। तो ये सारे क्वेश्चन आपको हजार क्वेश्चन चार्ट जाना भाई, ये तीन हजार जो टोटल क्वेश्चन है, दो हजार इंग्लिश के, हजार मैथ्स के, सारे के सारे बिल्कुल माइंड में फिट करके जाना।
बहुत फायदा होगा, यकीन मानो इस बात का। रही बात कि ये फ्री मिलेंगे कि नहीं, तो साफ-साफ लिखा हुआ ऊपर कि पेड मॉक्स हैं। जब 200 घंटे का कंटेंट फ्री दे सकता हूं तो ये भी दे सकता था, लेकिन किसी भी ऑर्गेनाइजेशन को रन करने के लिए यार एक छोटा सा अमाउंट जरूर चाहिए होता है। अब वो किस लिए चाहिए भाई, टाइपिस्ट बिठा, बिठा रखे हैं 3000 क्वेश्चंस को खुद पहले तो हमने एनालाइज कर करके सवाल बनाए, उसके बाद उनको टाइप करवाया, फिर उनकी हिंदी टाइप करवाई, है ना, फिर उसमें से प्रूफ रीडिंग करा के फिर दोबारा टाइपिंग के लिए दिए कि भैया ये तुमने गलत कर दिया है, चेंज करो, ऑप्शंस लिखे हैं उनके, सॉल्यूशंस लिखे हैं। तो भैया उसके लिए कम से कम कुछ तो देखिए लोग लेंगे। हम, हम मैं फ्री में करने के लिए तैयार हूं आप लोगों के लिए, लेकिन जो ये जो टाइपिस्ट हैं या और गरीब लोग, यार बहुत सारे ऐसे हमारे साथ लोग जुड़े हुए हैं जिनके पास खाने तक को पैसे नहीं है, हमने उनको अपने साथ जोड़ रखा है सिर्फ ये हौसला देके कि कभी दिन बदलेंगे और हम लोग भी आपके लिए जो बेस्ट कर सकते हैं करेंगे। तो उन लोगों को भी मुझे ध्यान में रखना है। आपको मैंने ध्यान में रखा तो 200 घंटे का कोर्स दिया। अब जो लोग मेरे साथ जुड़े हुए हैं, जो आप लोगों के लिए इतनी मेहनत कर रहे हैं पिछले दो ढाई साल से, तो उनका भी थोड़ा सा ध्यान मुझे रखना पड़ेगा। इसीलिए हमने सोचा कि मैथ्स के जो अगर किसी को खरीदना है 149 के, इंग्लिश के 99 के, अगर आप दोनों को जोड़ेंगे तो 248 बनता है ये रुपीज़। लेकिन सिर्फ और सिर्फ मेरे को, क्योंकि मैं चाहता तो इतने के रख सकता हूं, लेकिन बात वो नहीं है, हमने इस पूरे के दोनों को दोनों के प्राइस को 189 कर दिया है, ठीक है। तो अगर कोई बंदा 149 के मैथ्स के ले रहा है तो भाई कोई ज़्यादा डिफरेंस नहीं है, वो ईजिली दोनों जो है परचेज कर सकता है। और ये ऐसा अमाउंट है, ये नहीं है कि कोई आपसे हज़ार हज़ार रुपए मांग रहे हैं। बहुत सारे लोग मार्केट में ऐसे हैं जो हज़ार हज़ार रुपए के तो मॉक दे रहे हैं, ठीक है। तो और कंटेंट भी बेकार, रद्दी कंटेंट, ठीक है। तो उस हिसाब से हमने जितना हम लोवेस्ट कर सकते थे ताकि उन सब लोगों की कॉस्ट निकल जाए जो लोग हमारे साथ जुड़े हुए हैं, ठीक है, जो टाइप करके दे रहे हैं या जो कंटेंट बनाने में हेल्प कर रहे हैं, उन सब की कॉस्ट निकल जाए। मेरे पास कुछ भी नहीं रहने वाला, ठीक है। मैं तो पागल इंसान हूँ यार, आपको पता है कि कर्ज लेकर जब मैं ये सेटअप लगा सकता हूँ तो फिर ये करने में कौन सी बड़ी बात है, ठीक है। तो वो मेरे बारे में आप लोग बहुत अच्छे से जानते हैं जो लोग मुझसे शुरू से जुड़े हुए हैं। तो मुझे नहीं लगता कि कोई एक्सप्लेनेशन देने की ज़रूरत है। अगर कल को कोई ये भी बोलता है कि बिजनेस कर रहे हैं, अगर उन्हें लगता है कि बिजनेस कर रहे हैं तो ठीक है, उन्हें लगने दो। जब हम 200 घंटे का कोर्स दे के अगर उन लोगों को कन्विंस नहीं कर सकते तो फिर कैसे करेंगे। और ये जो स्टार्ट होंगे मॉक टेस्ट हमारे, ये होंगे 5 अक्टूबर से स्टार्ट होंगे। 5 को आएगा मैथ्स का जैसे, और 6 को फिर आएगा इंग्लिश का। तो ऐसे ऑल्टरनेट डेज ये चलते रहेंगे और आपके पास ये सारे के सारे मॉक टेस्ट आते रहेंगे। ये देखिए, ये जो सारे के सारे हैं ये सिर्फ इसलिए दिए जा रहे हैं कि आपकी प्रैक्टिस हो जाए उन सभी क्वेश्चंस पे जो नए क्वेश्चन है, ताकि आपका एग्जाम में फंसे ना कोई क्वेश्चन। ये पीडीएफ फॉर्मेट में रहेंगे, हमारे पास कोई ऐसी ऑनलाइन की सुविधा अवेलेबल नहीं है, ये मैं पहले आप लोगों को बता दूं।
ठीक है, बाद में कहीं कोई ऐसे एक्सपेक्टेशन लेके आए तो ये रखे किस लिए बनाए गए हैं, ताकि आपके वो सारे के सारे टाइप्स कवर हो जाएं और पेपर में जाके आपको कोई दिक्कत ना आए, उस लिए बनाए गए हैं ये मॉक्स। तो आप में से जो भी इसको परचेज करना चाहता है, यार हमने ये रूल रख दिया है कि फर्स्ट थाउजेंड स्टूडेंट्स के लिए ही हम अफोर्ड कर सकते हैं। उसका रीज़न ये है कि हमारे पास बहुत ही बड़ी टीम नहीं है, हमारे पास एक लिमिटेड टीम है, लेकिन कंटेंट बड़ा ज़बरदस्त है। तो अगर आपको अच्छा कंटेंट चाहिए है तो सिर्फ जो पहले हज़ार स्टूडेंट है उन्हीं को हम जोड़ पाएंगे अपने साथ। रीज़न उसका ये है कि ये सारे का सारा कंटेंट आपको मेल के थ्रू मिलेगा, और अब अगर हम हज़ार से ऊपर स्टूडेंट्स को लेके आएंगे तो फिर हमारे लिए ये बहुत बड़ी सिरदर्दी हो जाएगी कि इतने हज़ार स्टूडेंट्स की मेल को बार बार ऐड करके भेजना वो बहुत ही टिपिकल टास्क हो जाएगा हमारे लिए, क्योंकि हमें ये सारा काम करना है मैनुअली। तो इसीलिए सिर्फ और सिर्फ फर्स्ट थाउजेंड स्टूडेंट्स के लिए है ये। तो जो लोग प्री रजिस्टर करवा सकते हैं वो पहले ही करवा लेना रजिस्टर, क्योंकि एंड में क्या होगा कि एक तो बहुत सारे स्टूडेंट्स होंगे जो इसमें जुड़ने की कोशिश कर रहे होंगे और हम एक साथ सबको जोड़ पाएंगे नहीं। और जो अगर आप पहले करवा लेते हैं रजिस्टर तो ये जो डेट आपको मैंने बताई है पाँच अक्टूबर की, आपको कोई टेंशन लेने की जरूरत नहीं, डायरेक्टली उस दिन आपके पास मॉक पहुंच जाएगा। अगर आप लेट करवाते हैं तो अगेन वही दिक्कत है कि फिर बाद में आप लोग तंग मत करना। ये बहुत बार होता है कि स्टूडेंट्स फिर तंग करने लग जाते हैं कि प्लीज़ हमें भी ऐड कर लो, ऐड कर लो, फिर वो हमारी मजबूरी है, हम नहीं कर पाएंगे, क्योंकि ऑन the spot आप पाँच अक्टूबर को या फिर छः अक्टूबर को हमें बोलें कि सर फटाफट ऐड करो, फटाफट ऐड करो, हम पैसे भेजते हैं, तो वो पॉसिबल नहीं है एकदम से, क्योंकि आपसे पहले बहुत सारे लोग ऐसे होंगे जिन्होंने हमें भेज रखा होगा और हमें उनको ऐड पहले करना पड़ेगा एज कंपेयर टू you. तो इसीलिए if you want to get admission in these mocks तो आप पहले ही टाइमली उस चीज़ को कर लीजिएगा, ताकि हम टाइम रहते ही पाँच अक्टूबर से पहले पहले आप लोगों को उसके अंदर ऐड कर दें। और ये जो है ये पेमेंट के ऑप्शन है यहाँ पे, ये Google pay का, phone pay का, Paytm का, UPI आईडी है ये। और किसी भी नंबर पे कॉल मत कीजिएगा, जो भी आपको कम्युनिकेशन करना है, mail ID मेरी पता है आपको gvwitmover@gmail.com है, ठीक है। तो वहाँ पे आप अपनी कोई भी क्वेरी को भेज सकते हैं। मैं लिख देता हूँ यहाँ पे, जो mail ID है gvwitmover@gmail.com। अच्छा, जिनके पास UPI आईडी है वो मैं बता दूं कि इसके बीच में स्पेस नहीं होता, ये सारे के सारे शब्द जो है आपस में जुड़े हुए हैं UPI आईडी में। आपको क्या करना है, एक बात याद रखनी है, इसके अंदर एक तो अपना नाम भेजना है आपको, दूसरा फ़ोन नंबर भेजना है जब आप पेमेंट करेंगे, चाहे आप किसी भी मीडियम से पेमेंट कर रहे हैं, ये दो चीज़ें आपको भेजनी बहुत ज़रूरी है, अदरवाइज हमें पता ही नहीं लगेगा कि किसने भेजा, तो हम आपको कैसे उसमें जोड़ेंगे। और तीसरी चीज़ आपको जो भेजनी है वो mail ID भेजनी है, क्योंकि सारे का सारा सिस्टम हमारे ईमेल के थ्रू रहेगा, तो mail ID अपनी ज़रूर भेजिएगा, नहीं तो फिर हम आपको कैसे कम्युनिकेट करेंगे, वो दिक्कत हो जाएगी, ठीक है। ये तीन चीज़ें भेजनी है, नाम, फ़ोन नंबर और mail ID, बस ये तीन चीज़ें भेजनी है। और ये वाली चीज़ें आपको जितने भी mock test हैं ये एक एक करके आपको अवेलेबल होते रहेंगे, जो डेट्स मैंने आपको बताई हैं। उम्मीद कर रहा हूँ कि आपको सारी बात समझ आई होगी। फिर भी कोई क्वेरी है आप कमेंट कर सकते हैं, मैं हर कमेंट का रिप्लाई करूंगा, ठीक है भाई।
चलिए हम मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए take care, good bye, see you. और डीआई भी इसके अंदर डाले हैं मैंने, बहुत ज़बरदस्त डीआई डाले हैं, तुम्हारी ज़बरदस्त प्रैक्टिस हो जाएगी। Okay guys, bye bye, take care, see you.